हेलो दोस्तों तो आज हम आपको पताएंगे कुछ चांद के बारे में हिस्ट्रिया चांद की योर विज्ञानों को का रुजाफ हमेशा से रहा है पृतिवी के बाद अगर किसी उपगरह को इंसानों के लिए उप्युक समझा गया है तो वह है चांद है पृतिवी के सबसे करीब और ठंडे इस उपगरह पर कई दोस्यों की स्पेस अजेंसिया ने समय समय पर अपने यान भेशती रही है इसकड़े में भारत तिसरी बार चांद पर पहुंच बनाने जा रहा है चंद्रियान एक और चंद्रियान टू के बाद चंद्रियान थ्री दुनिया के लिए इसलिए भी जग्यासा का विश्य बना हुआ है क्योंकि चांद के दक्षिनी दुर्व के छोड़ पर पहुंच बनाने वाला भारत पहला देश होगा चंद्रियान एक पहली बार जब पानी खोजा तद कालिन पधार मंतरी अटल बिहारी बाचपाये ने साल 2003 में चंद्रियान कार्यकरम की घुसना की थी 15 अगस्त 2003 यही वो तारीक है जब भारत ने चंद्रियान कार्यकरम शुरुआत की थी नवंबर 2003 को भारत सरकार ने पहली बार भारतिय मूल मिशन के लिए इसरो के चंद्रियान एक को मंजूरी दी थी इसके करीब 5 साल बाद भारत ने 22 अक्टूबर 2008 को सिरीहरी कोटर के 37-58 केंद्र से चंद्रियान मिशन लाउंच किया उस से मैं तक केवल चार अन्य देश अमेरिका, रूस, यूरोप और जपान की चंद्रमा पर मिशन भीजिनिक में काम्याब हो सके थे ऐसा करने वाला भारत पाज़वा देश था 14 नुमबर 2008 को चंद्रियान एक ने चंद्रमा के दक्षिनिव दूर्व के पास दुर्खटन स्तत हो गया था लेकिन तब तक उसने चांद की सतहे पर पानी के अनुव के मुझुदगी की पुष्टि कर दी थी चंद्रियान एक का डाटा इस्तमाल करके चांद पर बरफ की पुष्टि कर ले गई थी 28 अगस्त 2009 को 2020 के अनुसार चंद्रियान एक कार्यागरम की समप्ति कर दी थी लेकिन यह सुरुवाद भर थी भारत जल्द ही फिर से चांद परतिरंगा फ्रहाने का नमन बना चुका था 22 सेतंबर 2019 को दो बच के 43 मिनट पे भारत ने चांद की और अपना दूसरा कदम बढ़ाया 37 अंत्रिक्ष केंद्र HDSC सिरिया रिकोटर से GSL V Mark M1 द्वारा चंद्रियान टू लोंच किया गया 20 अगस्त को चंद्रियान टू अंत्रिक्ष यान चांद की कक्षा में परवेश कर गया इस मिशन का पहला मक्सद चांद की सतहे पर सुख्षित उतरना और फिर से चांद की सतहे पर रोबोट रोवर संचालिद करना था लेकिन दो सुतंबर को चांद की दुर्विक के ख्चा में चांद का चक्कर लगाने से में लेंडर विक्रम अलग हो गया और सतह से 2.1 किलो मिटर की उच्चाई पर लेंडर का स्पेस सेंटर से संपर्ण तूड़ गया चंदरयान 2.2.19 में चांद की सतहे पर सुरक्षित उतरने में विफर रहा था तब इज़रो कंट्रोल रूम में मुझूद पधार मंतरी नरेंदर मोदी ने कहा था कि इज़रो पहले समझने की कोशिश करेगा कि क्या हुआ है उसके बाद अगले कदम पर फसला करेगा और अब इज़रो तीसरी बार चांद पर कदम रखने जा रहा है भारत का तीसरा मून मिशन यानि चंदरयान 3 आज 23 अगस्त 23 साम 5.5 बज़े से 6.6 बज़े के बीच चंदर्मा की सतहे पर लैंड करेगा पूरे देश में विक्रम लैंडर का प्रग्यान रोवर की सौफ्ट लैंडिंग की कामना की जा रही है चंदर्मा की सतहे पर लैंड करते ही भारत चाद के साउथ पोल पर पहुशने वाला पहला देश बन जाएगा चंदर्यान 3 सोदो जुलाई को अंधरे पद्रेश के सिरिहरे कोटा स्तित 379 सपेस सेंटर में से लाउच किया गया था इसे भेजने के लिए LVM3 लॉंचर का इस्तिमाल किया गया था दक्षिन दुरुफ के पास का तापमान अधिक तम 100 डेगरी सेल्सियस से उपर और नियुंगतम माइनस डेगरी सेल्सियस से अधिक हो सकता है वहां मुझद पानी ठोस रूप में यानी बरफ की सकल में मिलेगा चास्टे चांद की सतह पर तापमान की जांच करेगा रंभा चांद की सतह पर सूरच से आने वाली प्लाजमा का नोका घंतर्व मातर और बदलाव की जांच करेगा इल्सा लेंडिंग साइड के आसपास भूंकाम पे गतिविद्यों की जाज करेगा और लेजर रेक्टर लेक्टर अरे अरे यानिकी लर अरे चांद की डाइनेमिक्स को समझनी की कोशिश करेगा चंदरियान 3 के विक्रम लेंडर में लगे LHDAC कैमरी ने हाली में चार्त सिवीरी भेजी जिन में कहीं बड़े गड़े तो कहीं मेदान एरिये नजर आ रहे हैं वहाँ ज़्यादा तरजमीन उबड़ खबड़ नजर आ रहे हैं बता दे कि 1958 से 2023 तक भारत अमेरिका रूस जपान यूरोपियो संगस चीन और इसराइल ने कई तरह के मिसन चांद पर भेजे हैं लगभग साथ दसकों में 111 मिसन भेजे गए हैं जिन में 66 सफल हुए 41 फेल हुए और 8 को अंसिक सफलता मिली भारा चंदरियान 3 के बाद जल्दी चंदरियान 4 की तियारी सुरू करेगा दोस्तों आपको यह चनकर जानकर कैसे लगी हमें कुमेंट में जुरू बताईएगा अगर दोस्तों आपको मेरी बात थोड़ी बहुत समझ में नहीं आई होगी तो कुमेंट में जुरू लिखिएगा अगले बार सम वीडियो में आपको किलिर आवाज में वोईश करके बता देंगे